नमस्कार, एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का Pariksha World के इस यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, जीव विज्ञान की हम जो सीरीज स्टार्ट किए हुए हैं एमसीक्यूज की UPSSSC PET 2021 के लिए, उसका जो भाग दो है उसको आज हम स्टार्ट करेंगे। तो चलिए भाग दो को स्टार्ट करते हैं और देख लेते हैं कि जो आज का सेशन हमारा है जीव विज्ञान का, इसमें हमने कौन-कौन से इम्पॉर्टेंट एमसीक्यूज को डिस्कस किया हुआ है। तो चलिए आज के सेशन को शुरू करते हैं। तो आज का पहला इंपॉर्टेंट प्रश्न है कि जो जंतु विज्ञान होता है, जिसको हम इंग्लिश में जूलॉजी कहते हैं, इसके अंतर्गत किसका अध्ययन किया जाता है। मेनली आज का जो हमारा सेशन है इसी प्रकार के प्रश्नों पर आधारित है कि जीव विज्ञान की कौन-कौन सी शाखाएँ हैं तथा उन शाखाओं के अंतर्गत किसका किसका अध्ययन किया जाता है, उन्हीं से रिलेटेड इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज को आज के इस वीडियो में हमने डिस्कस किया है। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट वीडियो है, इस टॉपिक से लगभग हर एग्जाम में प्रश्न देखने को मिलते हैं। आई होप आपके UPSSSC एग्जाम में भी इस टॉपिक से प्रश्न देखने को मिलेंगे। तो आज के सेशन को बिल्कुल ध्यान से आप अटेंड कीजिएगा। तो पहला प्रश्न क्या कह रहा है, और जंतु विज्ञान यानी कि जूलॉजी के अंतर्गत किसका अध्ययन किया जाता है। तो जूलॉजी के अंतर्गत जो है जीवित व मृत जानवरों का अध्ययन किया जाता है। तो आप इसे याद रखिएगा, जीवित और मृत दोनों प्रकार के जानवरों का अध्ययन किया जाता है जूलॉजी जंतु विज्ञान के अंतर्गत, इसे भी आप याद रखिएगा। अगला प्रश्न क्या है, कीटों के वैज्ञानिक अध्ययन को क्या कहा जाता है। तो कीटों के वैज्ञानिक अध्ययन को कहा जाता है एंटोमोलॉजी। ऑप्शन बी इसका बिल्कुल सही आप याद रखिएगा, कीटों के वैज्ञानिक अध्ययन को एंटोमोलॉजी कहा जाता है। तो इसे आप इंग्लिश में लिख, लिख सकते हैं E N T O M O L O G Y, यानी कि एंटोमोलॉजी कहा जाता है कीटों के वैज्ञानिक अध्ययन को। तो इसे आप ध्यान दीजिएगा। अगला प्रश्न क्या कह रहा है, निम्नलिखित में से कौन जनसंख्या एवं मानव जाति के महत्वपूर्ण आंकड़ों के अध्ययन से संबंधित, यानी कि किसके अंतर्गत जो है जनसंख्या एवं मानव जाति के महत्वपूर्ण आंकड़ों का अध्ययन किया जाता है। तो मानव जनसंख्या का जो अध्ययन है यह डेमोग्राफी यानी कि जनांकिकी के अंतर्गत किया जाता है। जनांकिकी को इंग्लिश में हम कहते हैं डेमोग्राफी, इसी के अंतर्गत जो है मानव जनसंख्या का अध्ययन किया जाता है। तो राइट आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन बी जनांकिकी। अगला इंपॉर्टेंट है, ऑर्निथोलॉजी के अंतर्गत जो है किसका अध्ययन किया जाता है। काफी इंपॉर्टेंट प्रश्न है। तो ऑर्निथोलॉजी के अंतर्गत किसका अध्ययन किया जाता है, तो आप ध्यान दीजिएगा जो बर्ड्स होती हैं, बर्ड्स होती हैं, जो पक्षी होते हैं, उनका जो अध्ययन होता है वो ऑर्निथोलॉजी के अंतर्गत किया जाता है। तो राइट आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन ए, यानी कि बर्ड्स का जो अध्ययन होता है, पक्षियों का जो अध्ययन होता है यह ऑर्निथोलॉजी के अंतर्गत किया जाता है। तो इसे आपको ध्यान रखना है। इसके बाद अगला प्रश्न क्या कह रहा है, और जीवों के अनुवांशिकी लक्षणों तथा इनकी वंशागति का अध्ययन किसके अंतर्गत किया जाता है। काफी इंपॉर्टेंट प्रश्न है।
तो जीवों के अनुवांशिकी लक्षणों तथा इनके वंशागति के अध्ययन को हम कहते हैं आनुवांशिकी। आनुवांशिकी के अंतर्गत जो है जीवों के अनुवांशिकी लक्षणों और उनकी वंशागति का अध्ययन किया जाता है। तो इसे भी आप याद रखिएगा, इसको इंग्लिश में हम कहते हैं जेनेटिक्स। क्या कहते हैं इसको हम इंग्लिश में? जेनेटिक्स कहते हैं। तो इसे आप ध्यान दीजिएगा। इसके बाद फूलों के अध्ययन को क्या कहा जाता है? काफ़ी इंपॉर्टेंट प्रश्न है। तो फूलों के अध्ययन को हम कहते हैं, आप याद रखिएगा, जो फूल होते हैं, जो फ्लावर्स होते हैं, इनके अध्ययन को हम कहते हैं एंथोलॉजी। राइट आंसर हो जाएगा आपका एंथो, एंथ्रो ने यहाँ पे एंथो होता है, A N T H O L O G Y, anthology इसको कहते हैं। तो आप इसे याद रखिएगा, एंथ्रो नहीं एंथो होगा। तो एंथोलॉजी के अंतर्गत जो है फूलों का अध्ययन किया जाता है, तो इसे आप ध्यान दीजिएगा। इसके बाद अगला इंपॉर्टेंट प्रश्न क्या कह रहा है, विभिन्न संस्कृतियों के वैज्ञानिक विवरण के तुलनात्मक अध्ययन को हम क्या कहते हैं कि विभिन्न संस्कृतियों का जो अध्ययन होता है, तुलनात्मक अध्ययन होता है, उसको हम किस नाम से जानते हैं, मतलब उसको उसकी वैज्ञानिक भाषा क्या है, मतलब उसको किस किस सब्जेक्ट के अंदर अंतर्गत जो है संस्कृतियों का जो तुलनात्मक अध्ययन होता है वह किया जाता है। तो इथनोलॉजी, विभिन्न संस्कृतियों का जो तुलनात्मक अध्ययन उसको हम इथनोलॉजी के अंतर्गत पढ़ते हैं। तो इसे भी आप याद रखिएगा, इथनोलॉजी इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए इथनोलॉजी। अगला प्रश्न क्या कह रहा है, रेशम कीट पालन को क्या कहा जाता है? काफी इंपॉर्टेंट प्रश्न है। तो रेशम कीट पालन को हम कहते हैं, क्या कहते हैं? तो आप याद रखिएगा सेरीकल्चर। राइट आंसर हो जाएगा आपका रेशम कीट पालन जो है ये सेरीकल्चर के अंतर्गत किया जाता है। तो ऑप्शन इसका बी बिल्कुल सही है, सेरीकल्चर। अगला प्रश्न क्या कह रहा है, और मधुमक्खी पालन को क्या कहा जाता है? तो मधुमक्खी पालन को क्या कहा जाता है? तो मधुमक्खी पालन को कहा जाता है एपीकल्चर। क्या कहा जाता है? मधुमक्खी पालन को एपीकल्चर और, और रेशम कीट पालन को सेरीकल्चर। तो दोनों को आपको याद रखना है। मधुमक्खी पालन जो है आपका एपीकल्चर हो जाता है। वहीं पीसी कल्चर की अगर हम बात करें तो मछली पालन जो होता है वह पीसी कल्चर के अंतर्गत आता है, तो इसे आप ध्यान दीजिएगा। इसके बाद अगला क्या प्रश्न कह रहा है, निम्नलिखित में से कौन सा सुमेलित नहीं है? तो चार ऑप्शन आपके पास है, इसमें से आपको बताना है कि इसमें से कौन सा सुमेलित नहीं है। तो इसमें से आपका एपीकल्चर मधुमक्खियों का अध्ययन सुमेलित है, सेरीकल्चर रेशम कीट पालन यह भी सुमेलित है, पीसी कल्चर यह सुमेलित नहीं है, यानी कि पीसी कल्चर के अंतर्गत आपका क्या आता है, मछली पालन, यानी कि जो मछली पालन होता है यह पीसी कल्चर के अंतर्गत आता है, इससे भी आप याद रखिएगा। वहीं ऑप्शन डी भी आपका सुमेलित नहीं है, यहाँ पे फुल नहीं होगा, यहाँ पे क्या हो जाएगा, जो हॉर्टिकल्चर होता है इसके अंतर्गत क्या किसका अध्ययन किया जाता है, सब्जियों का अध्ययन। आप याद रखिएगा यहाँ पे आपको हॉर्टिकल्चर के अंतर्गत किसका अध्ययन किया जाता है, तो सब्जियों का, फलों का जो अध्ययन है यह हॉर्टिकल्चर के अंतर्गत किया जाता है। तो ये दो ऑप्शन आपके गलत थे, पीसी कल्चर यहाँ पे मछली पालन होगा और हॉर्टिकल्चर यहाँ पे सब्जियों का अध्ययन, तो इसे आप ध्यान दीजिएगा। इसके बाद अगला प्रश्न क्या कह रहा है, लेक्सिकोग्राफिक किससे संबंधित है?
तो आपकी जो लेक्सिकोग्राफी है इसके अंतर्गत जो है शब्दकोश के संयोजन, मतलब शब्दकोश का जो संयोजन होता है वह लेक्सिकोग्राफी के अंतर्गत किया जाता है। तो ऑप्शन इसका बी बिल्कुल सही है, शब्दकोश के संयोजन से संबंधित है लेक्सिकोग्राफी। अगला प्रश्न क्या कह रहा है, सब्जी के लिए काम में आने वाले पौधों के अध्ययन को क्या कहा जाता है? यानी कि सब्जी के लिए जो पौधे काम में आते हैं उनके अध्ययन को हम क्या कहते हैं? तो इसका जो राइट आंसर आपका हो जाएगा, सब्जी के लिए जो पौधे काम में आते हैं उसको हम क्या कहते हैं? तो इसे आप याद रखिएगा हॉर्टिकल्चर, यानी कि सब्जियों का जो अध्ययन है वो हॉर्टिकल्चर के अंतर्गत किया जाता है। तो ऑप्शन इसका जो आपका सी है बिल्कुल सही हो जाएगा, इसे आपको याद रखना है। यहाँ पे थोड़ा सा आप करेक्ट कर लीजिएगा, यहाँ पे जो मैंने आपको आंसर बताया सब्जियों के लिए काम में आने वाले पौधे के अध्ययन को, यहाँ पे आपका फ्लोरिकल्चर हो जाएगा। तो ऑप्शन ए आपका यहाँ पे सही हो जाएगा। वहीं अगर सब्जियों का अध्ययन जो होता है वह हॉर्टिकल्चर के अंतर्गत किया जाता है, लेकिन फ्लोरिकल्चर के अंतर्गत जो पौधे जो हैं सब्जियों के काम में आते हैं उनको हम फ्लोरिकल्चर के अंतर्गत अध्ययन करते हैं उनका, तो इसे आप ध्यान दीजिएगा। इसके बाद अगला प्रश्न क्या कह रहा है हमारा, विटीकल्चर के द्वारा निम्नलिखित में से कौन सा एक उत्पादित होता है? तो विटीकल्चर के अंतर्गत जो है अंगूर का उत्पादन किया जाता है। तो राइट आंसर आपका जाएगा ऑप्शन बी अंगूर, ऑप्शन बी। अगला प्रश्न क्या है, वर्मी कल्चर में प्रयुक्त वर्म कौन से होते हैं? तो वर्मी कल्चर यानी कि जो कीड़ों का अध्ययन होता है इसमें जो है कौन से वर्म कीड़ों का प्रयोग किया जाता है? तो आप यहाँ पे याद रखिएगा जो अर्थवॉर्म होते हैं उनका अध्ययन किया, मतलब उनको सम्मिलित किया जाता है वर्मी कल्चर के अंतर्गत, इससे अर्थवॉर्म इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला इंपॉर्टेंट क्या है, जेरेंटोलॉजी के अंतर्गत जो है किसका अध्ययन किया जाता है? तो जेरेंटोलॉजी किससे संबंधित है? वृद्धावस्था के अध्ययन को जो है हम जेरेंटोलॉजी के अंतर्गत करते हैं। वृद्धावस्था का जो अध्ययन होता है वह जेरेंटोलॉजी के अंतर्गत किया जाता है। तो राइट आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन डी वृद्धावस्था। अगला प्रश्न क्या है, पेडोलॉजी निम्न में से किसके वैज्ञानिक अध्ययन से संबंधित है? तो सॉयल यानी कि मिट्टी का जो वैज्ञानिक अध्ययन होता है वह किसके अंतर्गत किया जाता है? तो पेडोलॉजी के अंतर्गत किया जाता है। तो राइट आंसर आपका जाएगा ऑप्शन बी मिट्टी का अध्ययन। अगला प्रश्न है जो कि आज का काफ़ी इंपॉर्टेंट प्रश्न भी है, और अस्थियों का जो अध्ययन होता है निम्नलिखित में से विज्ञान की किस शाखा के अंतर्गत किया जाता है? तो अस्थियों का जो अध्ययन होता है विज्ञान की ऑस्टियोलॉजी शाखा के अंतर्गत किया जाता है। तो राइट आंसर आपका जाएगा ऑस्टियोलॉजी के अंतर्गत जो है अस्थियों का अध्ययन किया जाता है। अगला प्रश्न क्या है, सर्पों के विषय में जानकारी कहाँ से प्राप्त होती है? तो सर्पों के विषय में जानकारी प्राप्त करना कहलाता है सर्पेटोलॉजी। क्या होता है? सर्पेटोलॉजी के अंतर्गत जो है सर्पों के विषय में जानकारी प्राप्त होती है। तो राइट आंसर आपका जाएगा ऑप्शन ए। अगला प्रश्न क्या कह रहा है, और जो कि आज का लास्ट प्रश्न हमारा है, हाइड्रोपोनिक्स क्या है? तो जो पौधे मान लीजिए बिना मृदा के उगते हैं, जिन पौधों का जो ग्रोथ होती है वो बिना मृदा के होती है, उसको हम कहते हैं हाइड्रोपोनिक्स, यानी कि मृदा विहीन पादप संवर्धन को हम कहते हैं हाइड्रोपोनिक्स। इसे भी आप याद रखिएगा, ऑप्शन जो ए है इसका बिल्कुल सही हो जाएगा आपका, मृदा विहीन पादप संवर्धन को जो है हम हाइड्रोपोनिक्स के नाम से जानते हैं। तो दोस्तों यह जो <clears throat> जीव विज्ञान की इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज की सीरीज हम स्टार्ट किए हुए हैं, उसका जो पार्ट वन है और पार्ट टू है उसको हमने कंप्लीट करा दिया है। आप हमें कमेंट बॉक्स में बताइएगा कि आपको यह जो सीरीज है एमसीक्यूज़ की जीव विज्ञान की आपको कैसी लग रही है। अगर आपको यह सीरीज पसंद आ रही होगी तभी हम इस वीडियो को आगे कंटिन्यू करेंगे, नहीं तो इस वीडियो को हम यहीं पे रोक देंगे तथा बाकी का जो सिलेबस है आपका UPSSSC PET का उसको हम आगे स्टार्ट करेंगे। तो आप कमेंट बॉक्स में बताइएगा कि आपको यह जो सीरीज है कैसी लगी।